हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Fraction नंबर का Addition, Subtraction, multiplication और डिवीज़न करना सीखेंगे, वो भी अगर हमें तीन Fraction दिए हों तो। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देखते हैं Addition अगर हमें करना हो तीन Fraction का, जैसे कि one by four plus two by three plus three by five, तो इसको हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहला काम हमारा क्या होगा, जो इसका डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर को हम सेम करेंगे। अब सेम कैसे करेंगे, इनका हम एलसीएम ले लेते हैं। तो इनका अगर मैं एलसीएम निकालूं फोर, थ्री और फाइव का, ठीक है, तो टू से किया टू थ्री फाइव, अब हो जाएगा हमारे पास ये सारे प्राइम नंबर ही हैं। तो एलसीएम जो आएगा वो आएगा हमारा two into two into three into five, तो दो दूनी चार, चार तीन बारह, बारह पंजे साठ। तो इसका जो एलसीएम आया है वो कितना आ जाएगा, सिक्सटी आ जाएगा। तो मतलब कि हमें इसके डिनोमिनेटर को सिक्सटी बनाना है। तो वन बाई फोर है, तो वन बाई फोर है तो फोर को सिक्सटी बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको करना पड़ेगा फिफ्टीन से। तो ऊपर भी हमें फिफ्टीन से करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा हमारा फिफ्टीन बाय सिक्सटी। इसी तरीके से सेकंड वाला जो Fraction है टू बाई थ्री, तो अब यहाँ पर थ्री है, इसको हमें किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सिक्सटी बनाने के लिए, ट्वेंटी से। तो ऊपर भी ट्वेंटी से करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा फोर्टी अपॉन में सिक्सटी। और इसी तरीके से हम क्या करेंगे, थर्ड वाला Fraction है थ्री बाय फाइव, इसको करेंगे सिक्सटी बनाएंगे, तो यहाँ हमें ट्वेल्व से करना पड़ेगा, तो ऊपर भी, तो बारह तीन छत्तीस बटे साठ। अब इन तीनों Fraction को हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। यहाँ पर तीन Fraction आ गए, अब तीनों का डिनोमिनेटर तो सेम है, तो इसको ऐड कर देते हैं fifteen by sixty plus forty by sixty plus thirty six by sixty. तो नीचे का डिनोमिनेटर तो सेम रहेगा, ऊपर हमारा ऐड हो जाएगा fifteen plus forty plus thirty six. तो इन तीनों को अगर मैं ऐड करूँ तो कितना आएगा, फिफ्टीन और फोर्टी हो जाएगा हमारा फिफ्टी फाइव प्लस थर्टी सिक्स, तो वन नाइन, तो नाइन्टी वन बाय सिक्सटी। तो ये इसका सम हो जाएगा, ठीक है। तो नाइन्टी वन बाय सिक्सटी इसका करेक्ट आंसर हो गया है। अब आगे देखते हैं, अब अगर हमें Subtraction करना हो तीन Fraction का, तो इसको किस तरीके से करेंगे। तो देखिए इसमें भी हम सबसे पहले डिनोमिनेटर को सेम करेंगे एलसीएम लेके। तो एलसीएम अगर मैं निकालूं दो का, चार का और तीन का। तो एलसीएम हमारा क्या आएगा, इसका बारह आएगा। एलसीएम निकालना आपको आता ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, तीनों के डिनोमिनेटर में बारह करेंगे। तो पहला Fraction है सेवन अपॉन में टू, तो दो को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे बारह बनाने के लिए, छः से, तो ऊपर भी छः से करेंगे, तो सात छः बयालीस बटे बारह। दूसरा Fraction है तीन बटे चार, तो चार को हम करेंगे किससे, तीन से, तो ऊपर भी तीन से, तो ये हो जाएगा नौ बटे बारह। और तीसरा Fraction है हमारा दो बटे तीन, तो इसको हम करेंगे चार से, तो ये हो जाएगा आठ बटे बारह। अब इन Fraction को हम उसी फॉर्म में लिख लेते हैं जैसे हमें क्वेश्चन दे रखा था। तो ये हमारा हो जाएगा forty two by twelve minus nine by twelve minus eight by twelve. तो डिनोमिनेटर तो सेम रहेगा जो कि बारह है, यहाँ पे आ गया forty two minus nine minus eight, ठीक है। अब फोर्टी टू में से अगर नाइन माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा हमारे पास थर्टी थ्री, ठीक है, थर्टी थ्री हो गया, माइनस एट अपॉन में ट्वेल्व। अब तैंतीस में से आठ घटाएंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, पच्चीस। तो पच्चीस बटे बारह जो है इसका आंसर होगा, तो ट्वेंटी फाइव बाय ट्वेल्व इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को हम इस तरीके से करेंगे। अब देखते हैं multiplication. अब multiplication हमें दे रखा है, ठीक है, तीन Fraction का, तो इसको कैसे करेंगे, सबसे पहले आपको देखना है जो भी नंबर न्यूमिनेटर में है और डिनोमिनेटर में है, ठीक है। अगर कट रहा है तो हम सबसे पहले उसको काट देंगे, उसके बाद हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखते हैं यहाँ पर ये जो फाइव है, फाइव हमारा कट रहा है फिफ्टीन से, तो ये पाँच से काटा एक हो जाएगा और ये तीन हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर ये दो कैंसिल हो जाएगा, दो को काटेंगे एक और ये तीन। अब कुछ नहीं कट रहा है तो अब लिख लेते हैं जो जो हमें नंबर बचे हैं। तो छः बटे एक बचा है, इंटू थ्री अपॉन में वन बचा है, इंटू थ्री अपॉन में सेवन बचा है। अब क्या करना है, हम सामने सामने मल्टीप्लाई कर देते हैं। थ्री को सिक्स से करेंगे कितना हो जाएगा, छः तिया अठारह, ठीक है, और अठारह को तीन से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा फिफ्टी फोर हो गया। और ऐसे ही one into one into seven करेंगे तो सेवन आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया चौवन बटे सात, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अब है हमारा डिवाइड वाला क्वेश्चन, ये वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको हम कैसे करेंगे ये देखते हैं। तो आपको करना क्या है, पहले हम ले लेंगे इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो हम क्या करेंगे, पहला तो हमारा सेम ही रहेगा सिक्स बाय फाइव डिवाइड। अब डिवाइड वाला अगर हम सॉल्व करते हैं फ्रैक्शन तो पहला वाला फ्रैक्शन हमारा सेम होता है और दूसरा वाला फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, ये मल्टीप्लाई का साइन और ये उल्टा हो जाएगा, चार बट्टे नौ था ये नौ बट्टे चार हो जाएगा। ठीक है, अब जो कट रहा है हम काट देते हैं, इसको काटेंगे एक और ये हमारा दो हो गया, इसको काटा एक और ये हमारा तीन हो गया, तो हमारे पास बचा छः बट्टे पाँच डिवाइड और ऊपर तीन एकम तीन और ये हमारा दो एकम दो, ये आ गया। अब यहाँ पर हम बिल्कुल सेम वही करेंगे जो हमने ऊपर वाले स्टेप में करा है, पहला वाला फ्रैक्शन सेम रहेगा इंटू, अब तीन बट्टे दो था तो दो बट्टे तीन हो जाएगा। अब कट रहा है तो काट देते हैं दो, तो ये हो जाएगा चार बट्टे पाँच। तो इस पूरे को सॉल्व करके जो आंसर आएगा वो आएगा चार बट्टे पाँच। तो इस टाइप के क्वेश्चन को हम इस तरीके से सॉल्व करेंगे। उम्मीद है आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.